मैं अपने प्लांटों के हाल दिखाऊं उससे पहले कुछ मेरे गुलाब हैं जो मैं आपको दिखाना चाहता हूं। देखिए, ये जो गुलाब है काफ़ी बढ़िया, क्रीपर मेरे को नहीं बोला था, देसी बोला था, लेकिन ये क्रीपर रोज़ के तरह इसमें ग्रोथ हो रहा है। करीब ये 12-15 फीट लंबा हो गया है और हर इसके जो ये ब्रांच है, ब्रांच के हर पत्ते के आसपास से एक नए इसमें फुटाव आ रहा है। और ये जो गुलाब देख रहे हैं, ये गुलाब खिलने के बाद भी उसमें अलग-अलग बीज बन रहे हैं और ये कुछ गुलाब ये बीच में बरसात होने के चलते ये खिल नहीं पाए तो इन्हें मैं तोड़ देता हूँ। लेकिन मैं आपको जो दिखाना चाहता हूँ वो मेरे बगीचे का आम प्रॉब्लम है, ये आए दिन ये ऐसा होता रहता है। तो मैं आपको दिखा दूँ, ये तो बरसात के चलते ये दो खिले नहीं है, पर जो पहले खिल गए हैं उसमें अंदर आपने देखा कि कितने सारे बर्ड्स के अंदर बर्ड्स बने हुए हैं, एक बर्ड्स के अंदर तीन तीन चार चार बर्ड्स बने हुए हैं। तो समझ में नहीं आता है कि ये क्या प्रॉब्लम है। अगर आपको पता हो तो बताइएगा। बाकी मैंने तो कुछ लोगों से बात किया तो उन्होंने कहा कि ये कुछ प्रॉब्लम नहीं है, plant में ग्रोथ बढ़िया होता है तो उस हिसाब से इसमें बर्ड्स के अंदर बर्ड्स बनने चालू हो जाते हैं। पहले वो बर्ड्स पुराना मुरझाएगा और फिर उसमें इसमें नए बर्ड्स आ जाएंगे। तो देखिए, ये plant, plant जो है मैंने कंटेनर में लगा रखा है और ये वाला क्रीपर बोल के दिया है, तो ये भी एक देखिए क्रीपर की तरह ही बढ़ रहा है। लेकिन ये वाला जो है, ये दो ब्रांच देख रहे हैं आप, ये कम से कम ये 12-15 फीट लंबा हो गया है। और इसी में ये रोज़ के अंदर, रोज़ flower जो ख़राब हो जाता है उसके अंदर से फिर बर्ड्स निकल जाते हैं। और ये जो आप पॉली बैग में देख रहे हैं ये भी काफ़ी बड़ा है, बंदरों ने इसे प्रून कर दिया है। तो मैं जो आपको दिखाना चाहता था यही कि ये इनसे अगर कोई अगर आपके पास उपाय हो तो ज़रूर बताएं। मैं जब भी कभी कहीं जाता हूँ तो मेरे को ये सताए रहता है कि मेरे plant को बंदर तोड़ देंगे, गिरा देंगे, और ये मेरा आम प्रॉब्लम हो गया है। मैं जब भी देखता हूँ, जब भी कहीं जाता हूँ, आता हूँ तो देखता हूँ मेरे plant को किसी ने तोड़ दिया है। और देखिए, मैं आपको मेरे सारे रोज़ एक एक बार दिखा देता हूँ। ये देखिए, इन सारे को मेरे को प्रून नहीं करना पड़ता है, मतलब हर महीने दो महीने में बंदर आते हैं और प्रून करके चले जाते हैं। अगर उसे मतलब अगर देखा नहीं जाए तो वो हफ्ते में आके प्रून करके चले जाएं। लेकिन इसी में मेरा गुलाब कुछ चलता है, खिलता रहता है। कुछ जो अभी है जो खिले हुए हैं वो मैं आपको दिखाऊंगा। देखिए, ये कश्मीरी रोज़, इसकी एक बीमारी ये है कि इसमें जब भी फूल आता है इसकी डालियाँ लटक सी जाती है और जब भी आएगा तो गुच्छे में तीन तीन चार चार पाँच पाँच। ये मेरा आबरा का डाबरा है। और देखिए, ये मेरा छोटा मेहमान, अभी ज़्यादा दिन नहीं हुआ हमारे यहाँ बगीचे में आए हुए। तो देखिए, ये एक नारंगा है।
ये जो है ना डबल डिलाइट वाले हैं, इसमें वाइट, पर्पल, रेड मिक्स में आता है। और इसकी एक ये कली खिली हुई थी जो अब ये पुराना हो गया, झड़ गया है, तो मैं इसे हटा दूँ। ये इस पिटूनिया के कलर का ही था लगभग, मान के चलिए तो आप। और ये देखिए इधर कश्मीरी रोज़ है, इसे भी इन लोगों ने प्रून कर दिया है। सबसे ज़्यादा ये मेरा मिनिएचर रोज़ है, इसका हालत देखिए क्या बढ़िया बुशी था और इन लोगों ने पूरा तोड़ दिया है। ये सारे देख रहे हैं ब्रांच, इसमें ये नए फुटाव आए हुए हैं, लेकिन पुराने तोड़ दिया। और एक साइड से तो ये मेरा गुलाब पूरा ख़त्म सा कर दिया है। एक देखिए, ये मैं आपको दिखा दूं कि एक साइड में तो ठीक है गुलाब घना है, लेकिन एक साइड से सिर्फ ये एक ब्रांच बचा हुआ है और इधर के जितने भी ये तीन चार ब्रांच थे सब इन लोगों ने तोड़ दिया है। तो क्या करूँ, कुछ समझ में नहीं आता है और मैं कुछ इससे कवर भी नहीं कर सकता हूँ क्योंकि काफ़ी लंबा चौड़ा प्रोग्राम है ये। देखिए एक साइड से बिल्कुल ये गुलाब एक साइड तो घना है, एक साइड कुछ है ही नहीं, बिल्कुल खाली हो गया है। मेरे जो छोटे छोटे गुलाब है ना, उससे भी इन लोगों ने, ये देखिए मेरा ये पर्पल कलर का है, इसमें धीमी खुशबू आती रहती है। और देखिए कितने गुच्छों में फूल आया हुआ है, इसमें मज़ा आ जाता है जब ये खिलता है तो। और देखिए ये मेरे जो छोटे छोटे गुलाब हैं उससे भी इन लोगों ने नहीं छोड़े। ये मेरे देसी गुलाब है और इसे ये मेरे को गिफ्ट मिला हुआ था, इसे मैंने कटिंग से लगाया है और इसमें एक बड्स भी बन गया है। ये मैंने बड्स अभी तोड़ा नहीं है, मैं सोचा आप लोगों के साथ शेयर करूं। अब इधर देखिए ये मेरे कश्मीरी रोज़ का इन लोगों ने जो हालत बिगाड़ा है, मतलब मैं आपको क्या बताऊं, पूरा इतना घना सा था कि आसपास में इस गुलाब के अलावा कोई plant नहीं नज़र आता था, लेकिन बिल्कुल उजाड़ सा दिया है इन लोगों ने। कुछ समझ नहीं आता है मैं क्या करूं। अगर आपके पास उपाय हो तो ज़रूर बताइए भाइयों, लेकिन ऐसा उपाय बताइएगा जिससे मेरा प्रॉब्लम जो है वो निपट जाए। ऐसे मैं काफ़ी परेशान हो गया हूँ इनसे। देखिए मैं आपको थोड़े गुलाब दिखा दूँ मेरे। ये मेरा देसी रोज़ है, एक खिला हुआ है लेकिन पूरे बगीचे में खुशबू खिला फैला हुआ है। इधर मैं आपको दिखा दूँ, ये मेरा अजेना का गुलाब था, आप लोगों के साथ मैंने पहले भी वीडियो में शेयर किया है। उससे भी इन लोगों ने पूरा तोड़ फाड़ करके रख दिया है, इसकी ब्रांचें तोड़ दी, एक यहाँ से तोड़ दिया तो देखिए यहाँ से तो दो फुटाव चालू हो गया है। ये मेरा एक और है, आपको दिखा दूँ येलो कलर का, मैं आपको दिखाऊँ दो मिनट। ये देखिए।